करके ऐसा तुम आखिर क्या पाते हो, यूँ झूठ बोलकर रिश्ते क्यों निभाते हो। इंसाफ होगा एक दिन तब याद रखना तुम, देखेंगे खुद को कहाँ ले जाके छुपाते हो। सो, अगर आपके पर्सन ने भी आपको धोखा दिया है, आपसे नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है और आप ये जानना चाहते हो कि क्या कुछ चल रहा है उनके मन में आपको लेकर के, सो, अभी इन कार्ड्स के थ्रू हम जानने की कोशिश करते हैं क्या कुछ थॉट्स आ रहे हैं उनके मन में आज मॉर्निंग को आपके बारे में। तो नमस्ते दोस्तों, मैं आपकी टैरो रीडर, मेरे इस चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ आप सबका दिन अच्छा जा रहा होगा, आप सब लोग पॉजिटिव होंगे, खुश होंगे, आगे बढ़ रहे होंगे। तो जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, TIMELESS READING है। आपके साथ जितना पार्ट रेजोनेट करेगा उतना रखिएगा, बाकी का छोड़ दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में आपकी विशेज़ लिखना मत भूलिएगा। आप लोग अपनी लाइफ में क्या चाहते हैं, ओके, विशेज़ मैनिफेस्टेशन ज़रूर लिखिएगा। चलिए शुरू करते हैं इस रीडिंग को। जिस भी पर्सन के बारे में आप सोच रहे हैं उनका इमेज अपने दिमाग में रखते हुए कार्ड्स के साथ कनेक्ट हो जाइए। So all the divine energies, Bajrangbali universe, please viewers को बताइए क्या कुछ चल रहा है इनके पर्सन के मन में, इनके बारे में, इनको लेकर के क्या कुछ सोच रहे हैं इनके पर्सन अभी। Okay, so all sign reading है, कलेक्टिव रीडिंग है, जनरल रीडिंग है, फाइन। सो कार्ड के साथ जल्दी जल्दी कनेक्ट हो जाइए। फर्स्ट कार्ड ही यहाँ पर आ गया है जजमेंट का card. Okay, so judgement claim कर लीजिए। आप में से जितने लोग जजमेंट का इंतज़ार कर रहे हैं, आप लोग न्याय का इंतज़ार कर रहे हैं, तो फटाफट से क्लेम कर लीजिए, क्योंकि आज आपके पर्सन यहाँ पर जजमेंट वाली मोड में सुबह सुबह दिखाई दे रहे हैं। तो एक पॉसिबिलिटी मुझे ये भी दिखाई दे रही है कि इनकी लाइफ में कुछ तो बहुत ऐसा चल रहा है जिसका कर्मा इनको मिलता हुआ दिखाई दे रहा है, और आज सुबह आपके बारे में यही सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं कि आपके साथ इन्होंने काफ़ी कुछ गलत कर दिया है जो इनकी ज़िंदगी में इनको तकलीफ़ दे रहा है, इनको परेशानियां दे रहा है। डिवाइन ने इनके लिए काफ़ी कुछ तय कर दिया है, ठीक है, जिसके बारे में ये अभी सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं, और आपके लिए बहुत गिल्ट भी अभी मुझे इनके मन में दिखाई दे रहा है, है ना। और ये कार्ड ये भी बता रहा है कि आप चीज़ें ना बदल रही हैं, ठीक है, चीज़ें बदल रही हैं, और इनको आपके बारे में यही समझ में आ रहा है कि आपने लाइफ के लिए हमेशा अच्छा करने की कोशिश की, आपने रिलेशनशिप्स के लिए हमेशा अच्छे करने की कोशिश की है, लेकिन आपकी ना जैसे आत्मा ही निकाल दी इन्होंने, ठीक है। आपको इतना दर्द दिया, आपको इतनी तकलीफ़ दी कि आप भगवान से प्रे करते रहे, आप इनसे मिन्नतें करते रहे, आप ऊपर वाले से मांगते रहे कि आपकी लाइफ में ये दुख क्यों आ रहा है। तो ये चीज़ अभी बहुत फीलिंग्स इंटेंसली इनको आती हुई दिखाई दे रही है कि आपके बारे में ना सोच सोच कर इनको ये चीज़ समझ में आ रही है कि आपने जो दुख झेला, आपने जो परेशानियां झेली हैं, वो ही अभी इनको भी झेलनी पड़ रही है। तो इनकी लाइफ में डेफिनेटली कुछ ऐसा चल रहा है कि ये जजमेंट वाले मोड में मुझे यहाँ पर पहले ही दिखाई दे गए हैं। ओके, सो अभी आपने भी बहुत ज़्यादा इनसे इनसे हाथ पैर जोड़े होंगे, ठीक है, रिलेशनशिप ठीक करने की या रिलेशनशिप्स बना के रखने की आपने बहुत ज़्यादा इनसे प्रे की होगी, पर इन्होंने नहीं सुना है। तो ये अभी खुद भी प्रे करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि इनकी लाइफ से दुख तकलीफ चली जाए। ओके, सो यहाँ ये दोनों ही <laughs> ये दोनों ही कार्ड्स आप देखिए, ठीक है, मून का कार्ड निकल के आया है, फाइन। तो ये दोनों ही जगह ऐसी सिचुएशंस में फंसे हुए हैं आपके पर्सन कि इनको आपके फंसे होने का एहसास दिखाई दे रहा है। इनको ये आज सुबह एहसास आता हुआ दिखाई दे रहा है कि इन्होंने जिस तरीके से आपकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी, जिस तरीके से third party situation आप दोनों की लाइफ में आई, ठीक है, तो उस टाइम पे इनको जो नेगेटिव पॉजिटिव समझ में नहीं आया ना, वो आज यहाँ पे इनको समझ में आ रहा है। तो आपकी ज़िंदगी का दुख, आपके दिल का दर्द इनको आज समझ में आता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। तो सुबह कहीं ना कहीं ये आ, कुछ कनेक्शन बनाते हुए भी दिख रहे हैं डिवाइन से, कुछ प्रे करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं आ, अपने गॉड के साथ, भगवान के साथ, यूनिवर्स के साथ, डिवाइन के साथ, कि अपनी गलतियों की सुबह माफ़ी मांगते हुए भी कुछ कुछ दिखाई दे रहे हैं कुछ लोग यहाँ पर। और देखो यहाँ पे थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट तो बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली आप दोनों के बीच में आई हुई थी और उसी के चलते ना जो ये सेपरेशन आप दोनों की लाइफ में आया है ना, ये अभी उस गम में, उस दुख में ना, उस परेशानी में, जो भी यहाँ पे सिचुएशन में ये स्टक है, फंसे हुए हैं ना, ये ऐसा लग रहा है कि बस उसी दुख में ना डूबते चले जा रहे हैं, उजाले से दूर अंधेरे की तरफ जाते चले जा रहे हैं। इनके आसपास इनको समझने सुनने वाला कोई भी नहीं है, ठीक है। सो इनका सब कुछ ख़त्म होता हुआ दिखाई दे रहा है, इनका लुटता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन यही चीज़ इमोशंस अभी आपके लिए भी दिखाई दे रहे हैं। इनको ये समझ में आ रहा है कि ये सेम सिचुएशंस आपकी भी हुई हैं, जब ये आपकी लाइफ से गए हैं, जब ये third party situation में गए हैं, तो अभी बहुत ज़्यादा अभी ये मेंटल डिस्टर्ब मुझे बहुत दिखाई दे रहे हैं। आपके बारे में और क्या सोच रहे हैं, किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। तो आपके बारे में देखो ये सोच रहे हैं कि आपने हमेशा बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजंस खुद लिए हैं, आप हमेशा वॉरियर रहे हो, है ना, आपकी लाइफ में पावर रही है, आप अपने आप बहुत पावरफुल इंसान हो, है ना, आप जो चाहे वो कर सकते हो। आप उस तरीके के इंसान इंसानों में से हो कि आपने जो चाहा अपनी ज़िंदगी में आपने पाया है। आपके अंदर मैच्योरिटी लेवल बहुत ज़्यादा है, आपकी पर्सनालिटी बहुत ज़्यादा बोल्ड है, आपने अपने हमेशा अपने लिए एक स्टैंड लिया है, आपने हमेशा दूसरों का साथ दिया है। आप अगर आप आज भी अगर बैठे हुए इनके बारे में सोच रहे हो ना, तो इनको ये चीज़ ख्याल इनके दिमाग में कहीं ना कहीं पहुंच जा रहा है। यूनिवर्स इन तक आपके मैसेजेस पहुंचा दे रही है कि आप आज भी बैठकर इनका इंतज़ार कर रहे हो, ठीक है। इनको ये भी आज ख्याल आ रहा है कि आपने आ, हर हर चीज़ में इन, आप इनके साथ खड़े रहे हो, है ना, आपने हमेशा इनको प्रोटेक्ट किया है।
है ना। आपने इनको आ, हर तरीके से केयर दी है, आपने इनका बहुत ख्याल रखा है, है ना। आप हमेशा इनके साथ बने रहे हो, आपने इनका साथ जब तक ये आपके पास थे तब तक आपने इनका साथ कभी भी नहीं छोड़ा है। रिलेशनशिप को बहुत अच्छे से निभाना जानते हो आप। तो ये इमोशंस अभी बहुत ज़्यादा इनके मुझे आपके लिए आते हुए दिखाई दे रहे हैं। एंड इनको ये भी पता है इनको कि आपकी जो प्रेजेंस है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट रही है इनके लिए, है ना। हो सकता है आप दोनों ने एक दूसरे को एक्सप्रेस नहीं किया हो, लेकिन आज एक एक इमोशन इनके मन में आपके लिए बहुत डीप आता हुआ दिखाई दे रहा है। फूल की एनर्जी आई है। सो देखो इन्होंने इनको ये मालूम है या ये ये सोच रहे हैं कि इनसे बहुत ज़्यादा गलती हुई है, इन्होंने अपना अच्छा करने के लिए आपकी ज़िंदगी बर्बाद की है, आपको खाई में गिरा दिया, आपको गड्ढे में गिरा दिया, आपकी लाइफ को ऐसे मोड़ पर ला करके छोड़ दिया कि आप अपनी ज़िंदगी में अकेले रह गए, तन्हा रह गए। अपने लिए अपने सेल्फिश रीजंस की वजह से इन्होंने फूल्स वाला काम किया है। ये अभी आपके लिए ये भी सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं कि इन्होंने आपकी लाइफ को ऐसे मोड़ पर ला करके खड़ा कर दिया कि आपके पास सब कुछ होते हुए भी आप अकेले रह गए, आपको अकेला छोड़ दिया इन्होंने। सो, बहुत ज़्यादा एनर्जीज अभी इनकी डल भी आ रही हैं, थोड़े दुखी भी दिखाई दे रहे हैं, परेशान भी दिखाई दे रहे हैं। और ये जो इमोशंस है ना, ये बहुत, ये ना अपने को संभाल नहीं पा रहे हैं आज सुबह, है ना। और इनको ये ये भी एहसास आ रहा है कि आप आपकी जो स्ट्रेंथ है ना वो हमेशा आपने उसको अपने पावर की तरह यूज़ किया है और आपने अच्छे रिलेशनशिप्स के लिए हमेशा अच्छा ही सोचा है, एक्शंस ही लिए हैं, आपने हमेशा दूसरों को दिया है। सिक्स ऑफ पेंटिकल्स, आपने हमेशा रिलेशनशिप्स में दिया है, आपने हमेशा दूसरों को दिया है, आपने अपने लिए कुछ नहीं मांगा, आपने एफर्ट्स डाले हैं, आपने प्यार दिया है, आपने इमोशंस दिए हैं। इवन आप में से कई लोग तो ऐसे हैं जिन्होंने फाइनेंसेस से भी हेल्प की है, ठीक है। तो आप हमेशा देने वालों में से हो, आपके हाथ हमेशा देने वालों की तरह रहे हैं, आपने कभी ऐसा लेकर मांगा नहीं है। और अगर आपने मांगा भी है तो आपने अपने हक की चीज़ मांगी है, ठीक है। आपको फ्री की खैरात नहीं चाहिए, आपको किसी का कुछ नहीं मतलब है, आपको किसी की चीज़ से मतलब नहीं है, लेकिन जो आपको ऐसा लगता है कि जो मेरा है वो तो मुझे मिलना चाहिए था, ठीक है, वो भी कोई छीन करके ले गया। तो अभी ये यही आपकी आपके लिए यही सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं कि आप इस कदर इस तरीके के इंसान हो कि आपने ज़िंदगी में खुशियाँ बांटी हैं, आपने ज़िंदगी में उम्मीदें बांटी हैं, आपने ज़िंदगी में अच्छाइयाँ बांटी हैं, ठीक है, लेकिन आपके आपको बदले में जो मिला, आप जो डिज़र्व करते थे वो आपको नहीं मिला है। तो ये आज ये इमोशन में भी बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं कि कैसे भी करके अगर ये सिचुएशंस ठीक हो पाती है, जिस भी सिचुएशन में ये फंसे हुए हैं, तो डेफिनेटली ये आपको वापस करना चाहते हैं। जो भी आपने, जो भी आप डिज़र्व करते हो ये आपको देना चाहते हैं, ठीक है। आप आपके हाथ कभी खाली नहीं रहे हैं।
है ना। आपने हमेशा अपने हाथों को भरा रखा है ताकि आप लोगों को दे सको। अब चाहे वो पैसा हो, चाहे वो प्यार हो, चाहे वो इमोशंस हो, चाहे वो केयर हो, इस दुनिया की सारी खुशियां ही क्यों ना हो, आपने हमेशा देने की कोशिश की है। तो यही अभी सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं कि आपको वो सब कुछ मिलना चाहिए, आपको वो सब चीज़ें मिलनी चाहिए ज़िंदगी में जो आप डिज़र्व करते हो, ठीक है। और इन्होंने आपसे छीन लिया वो सब कुछ। तो अभी क्या और आ रहा है, टेन ऑफ वॉन्ड का कार्ड आया है। सो यहाँ जो राशियाँ आ गई है वो मैं आपको बता देती हूँ। ओके, ऑल दो ये ऑल साइन रीडिंग है तो साइंस पे ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। पाइसीज मीन राशि बहुत प्रोमिनेंट निकल करके आई थी, जो कि ये बता रही है कि इनके डर, इनके मन में अभी बहुत ज़्यादा डर है, ठीक है, बहुत डर दिखाई दे रहा है। एंड, uh, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि यहाँ पर आ चुकी है। ओके, एंड वॉन्ड का कार्ड आया है। सो एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि आ गई है। तो यहाँ देखो ये कार्ड टेन ऑफ वॉन्ड का कार्ड आया है। सो ये वो पल अभी, अ, याद आ रहा है इनको जिस दिन वो अपना सामान लेकर के, अपना सब कुछ उठा करके आपकी ज़िंदगी से चले गए थे। इन्होंने आपकी लाइफ का चैप्टर ही ख़त्म कर दिया था, इन्होंने आपकी इमोशंस ही ख़त्म कर दिए थे, इन्होंने आपको बिल्कुल तोड़ दिया था। वो मोमेंट अभी बहुत ज़्यादा इनको याद आ रहा है, इसलिए यहाँ पे जजमेंट का कार्ड सबसे पहला आया था, क्योंकि जिस दिन वो छोड़ कर के गए हैं ना, वो उस दिन को सोच रहे हैं, उस दिन को इमेजिन कर रहे हैं कि आपने क्या झेला होगा, आपके ऊपर क्या बीती होगी जब वो गए थे आपको छोड़ करके। क्योंकि अभी इनकी लाइफ में भी ना मुझे काफ़ी स्ट्रगल दिखाई दे रहा है, काफ़ी कुछ परेशानियां इनकी ज़िंदगी में भी दिखाई दे रही है, वो हम दूसरे डेक से जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन आपके लिए जो इमोशंस आ रहे हैं ना, वो भर भर के यही आ रहे हैं कि आपके लिए बहुत फीलिंग्स आज उनको सुबह आती हुई दिखाई दे रही हैं। उनको ये पता है कि आपकी लाइफ में बहुत अप्स एंड डाउन्स आए हैं, आपने स्ट्रांगली उसको सबको हैंडल किया है, आपने कभी गिव अप नहीं किया है, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा अपने हिम्मत दिखाते हो और आगे बढ़ते हो। उतनी हिम्मत शायद इनमें नहीं थी कि ये सच्चाई से लड़ सकें या सच्चाई का सामना कर सकें या अपनी गलती भी एक्सेप्ट कर सकें। वो उस इत-, उतनी हिम्मत इनमें नहीं थी कि ये लोगों को ना बोल सकें या लोगों को अपने इमोशंस बता सकें, ठीक है। लेकिन आज इनके दिल में जो इमोशंस आ रहे हैं वो भी ये किसी को नहीं बता रहे और ना ही अभी बताएंगे, ठीक है। तो ना ही अभी ये आपके पास आपको, अ, ऑल्दो ये, अ, सब मोमेंट्स याद ज़रूर कर रहे हैं, लेकिन अभी ये आपके पास आने वाली सिचुएशन में दिख नहीं रहे हैं। तो दूसरे डेक से हम जानने की कोशिश करते हैं कुछ क्या कुछ एक्शन आ रहा है। डिवाइन प्लीज़ गाइड कीजिए, क्या कुछ Next Action प्लान करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो देख लेते हैं कुछ Next Action आ रहा है क्या इनका आपके लिए। डिवाइन प्लीज़ गाइड कीजिए, Next Action क्या कुछ प्लान करते हुए दिखाई दे रहे हैं।
सेवन ऑफ कप्स का कार्ड आया है। सो देखो ये सब आप, ये आपको, ये आपको छोड़ के गए थे क्योंकि इनको अपनी ज़िंदगी में सब कुछ चाहिए था, ठीक है। इनको अपनी लाइफ में सब कुछ चाहिए था। आ, इस वजह, अपने सेल्फिश रीजंस की वजह से ये आपको छोड़ करके गए थे। और एस ऑफ स्वॉर्ड का कार्ड आया है। सो देखो इनके जो इमोशंस है ना वो अभी पास्ट हो गए हैं, लेकिन प्रेजेंट में वो ये सिचुएशन देख रहे हैं कि उनको एक डिसीजन लेना है, ठीक है। ये एक डिसीजन लेना चाहते हैं, एक न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं आपके साथ, आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं, आपके पास आना चाहते हैं। टेम्परेंस का कार्ड आया है। सो जेमिनाई, लीब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि ऐड हो गई है एंड टेम्परेंस का कार्ड यहाँ निकल करके आया है। तो सैजिटेरियस, धनु राशि बहुत प्रोमिनेंट निकल करके आई है। इनको अपनी ज़िंदगी में, इनको अपनी लाइफ में पीस चाहिए, ठीक है। ये बैलेंस करना चाहते हैं। ये आपको आपका, आपका प्यार, आपका, आपका आप जो डिज़र्व करते हो वो सब कुछ ये आपको देना चाहते हैं। तो एक इनको अभी एक कुछ ना एक इनको एंजल्स गाइड कर रहे हैं, इनको एंजल्स मैसेज दे रहे हैं कि इनकी लाइफ में जो भी पॉजिटिव होगा वो आपकी वजह से ही होगा। वेरी ब्यूटीफुल। तो देखो किंग ऑफ स्वॉर्ड का कार्ड आया है, तो ये डेफिनेटली डिसीजन लेंगे और एक्शन प्लान करेंगे। ये आपकी तरफ आते हुए मुझे बिल्कुल दिखाई दे रहे हैं, लेकिन अभी क्योंकि इनका साइकिल, इनका टाइम अभी ठीक नहीं चल रहा है, तो ये सिचुएशन से थोड़ा सा अभी डील कर रहे हैं, थोड़ा सा अभी सिचुएशन में फंसे हुए दिखाई दे रहे हैं, third party situation में कमिटेड दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। लेकिन आपके लिए इमोशंस बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। King, king, okay, so king, king के कार्ड्स यहाँ पर आए हैं। सो देखो डेफिनेटली वो अपने इमोशंस लेके बैठे हुए हैं और आपके लिए डिसीजंस लेना चाहते हैं, आपका इंतज़ार कर रहे हैं, उस पल का इंतज़ार करते हुए दिखाई दे रहे हैं जब वो ये मोमेंट ख़त्म होगा, जब ये सिचुएशन ख़त्म होगी और ये आपके पास वापस आ पाएंगे। आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं, आपको भले ही अभी एक्सेप्ट नहीं कर रहे हों, ठीक है, भले ही अभी आपको नहीं पता हो, भले ही अभी आपको ऐसा लग रहा हो कि नहीं इनकी ज़िंदगी अलग है, मेरी ज़िंदगी अलग है, ये छोड़ के गए थे और आप अभी जितना भी चाहे इनको कॉल कर लो, जितना भी चाहे इनको कांटेक्ट करने की कोशिश कर लो, अभी ये उस सिचुएशन में नहीं है कि ये आपको रिवर्ट करें या आपको सहारा दें या आपके पास आ सकें। लेकिन डेफिनेटली आगे आने वाले टाइम में इनके इमोशंस जो अब आते हुए दिखाई दे रहे हैं वो बहुत इंटेंस आ रहे हैं। टेन ऑफ वॉन्ड का कार्ड आया है। ओके, सो देखिए सारी राशियाँ आ चुकी हैं। तो यहाँ पर ये कार्ड ये बता रहा है कि ये अपने इस बोझ से, बोझ तले ये दबे जा रहे हैं, जो इन्होंने आपके साथ गलत किया है वो इस बोझ को सहन नहीं कर पा रहे हैं। और अभी कहीं ना कहीं हो सकता है इनका कर्मा टाइम चल रहा है, इनका कार्मिक टाइम चल रहा है, तो ये कार्मिक्स जब तक ख़त्म नहीं होंगे तब तक ये आपको अप्रोच नहीं करेंगे। तो ये ना ये बोझ हो गया है। अब ये जिस भी सिचुएशन में है ना, ये third party situation में है, ये कार्मिक्स चल रहे हैं इनके, ठीक है। तो ये इस सिचुएशन से ना परेशान हो चुके हैं, ये अभी हैंडल नहीं कर पा रहे हैं, थक चुके हैं, एक नई शुरुआत करना चाहते हैं आपके साथ। और जो आप को आपको देना चाहते हैं, काफ़ी कुछ सुख आपको देना चाहते हैं जो वो नहीं दे पाए, जो एक अधूरापन आपकी ज़िंदगी में वो छोड़ करके चले गए हैं, वो सब आपको लौटाना चाहते हैं। और एक अभी ना एक जादू सा इनके दिल पे छाता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है, क्योंकि ये जादू ही है, है ना। इतना सब होने के बाद, इतना सब ख़राब हो जाने के बाद अगर आपकी याद अगर उनको आज आ रही है तो ये चीज़ उनको ये भी दिखाई दे रही है कि उनको ये एहसास हर रोज़ नहीं आता है, ठीक है। आज इनको कुछ इंटेंस एहसास आ रहा है आपके बारे में, कंफ्यूज भी दिखाई दे रहे हैं, कुछ कंफ्यूजन्स हैं इनकी लाइफ में, कुछ कमिटमेंट्स हैं इनकी लाइफ में। भले ही ये देखो ये अभी नहीं कर पा रहे हैं और आगे देखो आगे बढ़ना चाहते हैं पर रुक जाते हैं, है ना। कमिटमेंट से अभी दूर भाग रहे हैं, ओके। आपको फील ज़रूर कर रहे हैं बट एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, है ना। फीलिंग इंटेंस है पर कमिटमेंट अभी नहीं दे सकते हैं, ओके। एंड कुछ तो इनकी लाइफ में भी चल रहा है जिसको ये अभी कुछ पहले सॉर्ट आउट करेंगे, उसके बाद ही ये आपके लिए एक्शन देते लेते हुए दिखाई दे रहे हैं, ओके। कुछ मैसेजेस भी मैं लूँगी। सो यहाँ पर देखते हैं क्या डिवाइन कुछ मैसेजेस भी भेज रहे हैं आपके लिए। डिवाइन प्लीज़ गाइड कर दीजिए, पर्सन के कुछ मैसेजेस हैं क्या इन लोगों के लिए। सो मैसेज आया है first, I love you, please please believe me, I love you. So बहुत ही एक प्यारा सा मैसेज आपके लिए निकल के आया है, तो जल्दी जल्दी क्लेम कर लीजिए रीयूनियन एंड लव। तो यहाँ पर आपको मैसेज यही आया है कि बिलीव करें उनका, विश्वास करें उनका, जो भी नादानी हुई है उनसे, जो भी गलतियाँ की हैं उन्होंने, उसके बावजूद भी वो आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। You are the most beautiful person I have ever met, ठीक है। सो आप एक एक फीलिंग उनको दे रहे हो आज कि आप आपसे ज़्यादा खूबसूरत इंसान इनको कभी नहीं मिला है। अगर ये किसी third party situation में गए भी हैं ना, उसके बावजूद भी वो एहसास जो आपके साथ आता था वो नहीं उनको वहाँ मिल पा रहा है। You have my unconditional love, I have never cared for anyone like you. So अभी बहुत ज़्यादा आपके लिए एक लव आता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। आप आपने हमेशा आपने भी अनकंडीशनल लव किया है इनको, ठीक है, और इन्होंने भी कहीं ना कहीं ये चीज़ शुरुआती दिनों में निभाई है, लेकिन आज बहुत ज़्यादा आपके लिए फील कर रहे हैं। आ, ऐसा उन्होंने कभी किसी के लिए फील नहीं किया है। You make me feel like I can do anything I set out to do. मैंने बोला ना, आपने हमेशा उनका साथ दिया है, आपने हमेशा वो उनको सहारा दिया है, आप हमेशा उनके साथ खड़े रहे हो, आपने उनके लिए स्टैंड भी लिया है। तो वही चीज़ यहाँ पर फील कर रहे हैं कि आपने उनको हमेशा ये एहसास दिलाया कि वो अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ सकते हैं और अपनी लाइफ में कुछ भी करके दिखा सकते हैं। तो इतनी स्ट्रेंथ आपने उनको दी हुई है।
Things never get off the ground with us, why? ये हमारे साथ, हमारी ज़िंदगी हमारी बीच में ही क्यों ख़राब हो गई, ख़त्म हो गई, या इस तरह ये चीज़ें जो भी हुई है, है ना, ये हमारे साथ ही क्यों ही हुई है, ये चीज़ें भी ये सोचते हुए दिखा रहे हैं, ठीक है। And I am so tired, देखो मैंने बोला ही इज़ सो टायर्ड या she is so tired, so I am so tired, I don't know what to do any more. ये थक चुके हैं, परेशान हो चुके हैं, बोझ अब इनसे उठ नहीं रहा है, तो इनको ये भी समझ में नहीं आ रहा है कि इनको क्या करना चाहिए, ये आगे क्या करें। तो अभी थोड़े से बोझ तले दबे हुए हैं, परेशानी में फंसे हुए हैं, कार्मिक्स झेल रहे हैं। तो ये सब चीज़ें ख़त्म होने दीजिए, क्योंकि आज भी इनके दिल में आपके लिए बहुत ज़्यादा प्यार है, आपके लिए बहुत ज़्यादा आज भी फीलिंग्स इनके दिल में हैं, तो डेफिनेटली आपको अप्रोच ज़रूर करेंगे। तो ये थे आज के कार्ड्स, ये थे आज के मैसेजेस। अगर आपके साथ रेजोनेट किए हों तो एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा चैनल को, और कमेंट बॉक्स में बजरंगबली यूनिवर्स का थैंक यू कर दीजिएगा, और लिख करके ये बताइएगा कि आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।